बिहार में पिछले एक साल में शिक्षा विभाग सबसे ज्यादा सुर्खियों में रहा। स्कूल की टाइमिंग और छुट्टियों में कटौती को लेकर खूब हंगामा हुआ, लेकिन अब सामने आ रही है घोटाले की बात। ये घोटाला क्या है और कार्रवाई क्या हुई, देखिए पूरी खबर। शिक्षा विभाग की तरफ से 1 जुलाई 2024 को जारी इस संकल्प को देखिए, जिसमें किशनगंज जिले में साफ तौर से धांधली की बात स्वीकार की गई है। विभाग ने जांच रिपोर्ट के बाद अपनी कार्रवाई करते हुए किशनगंज के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी सहित कई अधिकारियों को निलंबित कर दिया है। जांच में बेंच डेस्क योजना, विद्यालय जीर्णोद्धार सहित कई योजनाओं में धांधली पाई गई थी, जिसके बाद कार्रवाई हुई। बिहार में शिक्षा विभाग का बजट सबसे ज्यादा है और इसका डंका भी पीटा जाता है। ऐसे में सवाल है कि क्या विभाग के अधिकारी धांधली के बड़े खेल में तो शामिल नहीं? अब विपक्ष इसे लेकर सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहा है।
लगातार हम बिहार सरकार से इस बात की मांग कर रहे हैं कि पिछले कई वर्षों में और कुछ विगत कुछ वर्षों में खासकर जिस प्रकार से शिक्षा विभाग में लूट किया गया है, या स्कूल के मेंटेनेंस पे, कॉलेज के मेंटेनेंस पे, डेस्क बेंच पे, थाली पे, अनाज पे, कपड़ा पे, साइकिल पे, जिस प्रकार के ऑर्गेनाइज वे में लूट किया गया है, नए नए एजेंसी को दिया गया है, अनुभवी एजेंसी को दिया गया है, किसी के दबाव में दिया गया है, इसकी अगर ठीक से जांच हो तो कई हजार करोड़ का घोटाला सामने आएगा। अभी तो दो चार DEO निलंबित हुए हैं, अगर ठीक से जांच हो तो शिक्षा सचिव से लेकर नीचे तक के पदाधिकारी को जेल जाना चला पड़ेगा।
किशनगंज के जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जिस धांधली की बात हो रही है उसे समझते हैं। दरअसल किशनगंज में बेंच डेस्क योजना, विद्यालय जीर्णोद्धार और प्री लैब स्ट्रक्चर निर्माण के तहत उपकरणों की खरीद हुई। इसी तरह आईसीटी लैब की स्थापना और नाइट गार्ड की बहाली, पेयजल योजना और हाउसकीपिंग योजना के तहत वेंडर का चयन हुआ। जांच में यह पाया गया कि वेंडर के चयन और सभी योजनाओं के भुगतान में नियमों की अनदेखी की गई, साथ ही सरकारी राशि का गलत तरीके से इस्तेमाल किया गया। वित्तीय धांधली की खबर के बाद डीडीसी की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई, जिसकी रिपोर्ट जून में शिक्षा विभाग को सौंपी गई। इसी रिपोर्ट के आधार पर तत्कालीन जिला शिक्षा पदाधिकारी सुभाष गुप्ता, वर्तमान जिला पदाधिकारी मोतिउर रहमान और दो जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को सस्पेंड कर दिया गया।
इस धांधली पर कोशिश के बावजूद शिक्षा विभाग का पक्ष नहीं मिल सका। हालांकि डिप्टी सीएम विजय सिन्हा ने कहा कि जो भी भ्रष्टाचार में शामिल होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।
बिहार में शिक्षा विभाग का बजट पचास हजार करोड़ रुपये से ज्यादा का है। हालांकि शिक्षा विभाग की कई योजनाओं में भ्रष्टाचार का खुलासा हुआ है। हालांकि शिक्षा विभाग ने कार्रवाई करते हुए किशनगंज जिले में जिला शिक्षा पदाधिकारी समेत कई बड़े अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की है। कैमरा पर्सन प्रदीप के साथ प्रीतम कुमार, kashish news, पटना।